हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope दोस्तों कि आप लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए कुछ टिप और टिप ऐसा लेके आ चुकी हूँ कि टिप से तो आपका काम आसान होगा ही होगा और साथ ही आपका टाइम भी, पैसे भी बचने वाले हैं। चलिए टिप को शुरू कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, creative woman में आप सभी का स्वागत है। पहला है टिप दोस्तों, इस तरीके की जो किचन टॉवल होती है, तो सबसे पहले मैं इसको तह तह लगा लेती हूँ। किचन टॉवल आप कोई भी अपने तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए जो तह मैंने लगाया है, आप इसको इस तरीके से, अगर आपके किचन में कहीं हैंग नहीं है तो आप इस तरीके से अपने किचन की डोर में और या किचन के दरवाजे में इस तरीके से, जैसे कि मैंने डाला है, आप इस तरीके से इसको हैंग कर सकते हैं। देखिए बहुत ही कमाल की ट्रिप है। अगर इस तरीके से आप हैंग कर लेंगे ना तो आपका ये हाथ, जो किचन में हम जब भी कोई काम करते हैं तो आपने देखा होगा कि हमें पानी का जब काम करते हैं तो हमें हाथ पोंछना बहुत ज़रूरी रहता है। तो इसी तरीके से अगर आपके किचन में हैंग नहीं है करने का कोई व्यवस्था, तो आप इस तरीके से अपने दरवाजे के कुंदे में भी कर सकते हैं पकड़ में। अगला है टिप दोस्तों, जब भी हम मार्केट से कोई सब्जी वगैरह ले आते हैं, फल वगैरह लाते हैं, तो आपने देखा होगा कि भैया लोग दे देते हैं, हम इस तरीके से लेके चले जाते हैं, आते हैं हैंग करके। लेकिन जब इसमें गांठ पड़ जाता है, हमारे पास नाखून वगैरह नहीं रहता है, तो हम इसको कैसे खोलें? इसी के लिए एक छोटा सा ट्रिप है दोस्तों, हम इसको खोलने वाले हैं नैन कटर से, नाखून कटर से, ये जो कि सभी के पास रहता है नाखून कटर। तो देखिए नाखून कटर का ये जो नोकीला वाला पार्ट होता है, मैं इससे खोलने वाली हूँ। अब देखिए कि बहुत इजीली तरीके से खुल चुका है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप जिद्दी से जिद्दी और जो गांठ बैठा हुआ रहता है उसको बहुत इजीली तरीके से आप इसको खोल सकते हैं, सिर्फ एक नाखून कटर के हेल्प से। जी हाँ दोस्तों, छोटा सा ट्रिक है। आप इस तरीके से कोई भी फल वगैरह, वेजिटेबल सब्जियां वगैरह का गांठ इस तरीके से खोल सकते हैं। अब बहुत इजीली तरीके से नैन कटर से खुल भी जाता है। तो चलिए दोस्तों अगला हैक टिप भी देख लेते हैं। अगला हैक टिप दोस्तों, इस तरीके से जब भी हमारे किचन में एक जैसा डिब्बा रहता है या एक जैसा ग्लास रहता है, तो आपने देखा होगा कि एक जैसे जब रहता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम एक जैसे सामान भी किचन में रख देते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, एक एक जो ग्लास है, ये जार है, एक में मैंने सेंधा नमक रखा हुआ है और एक में बेकिंग सोडा। तो अब इसमें मुझे कन्फ्यूजन हो जाता है कभी-कभी कि मैं इसको किस तरीके से मतलब देखूं। तो इसके लिए मैं क्या करना है कि जब भी हमें कन्फ्यूजन हो जाता है, कभी मुझे सेंधा नमक की भी ज़रूरत पड़ती तो मैं इसमें कंफ्यूज हो जाती हूँ। तो देखिए सबसे इजी और आसान तरीका है कि कोई भी कॉपी ले लेना है और जो भी सामान हम इसमें रखे हैं ना, बस इसका नाम लिख लेना है कि सेंधा नमक है और ये बेकिंग सोडा है। और इस तरीके से लिखने के बाद और आप अपनी ग्लास पे चिपका देंगे टेप द्वारा, तो आप देखेंगे ना आपका काम और आसान हो जाएगा।
तो दोस्तों इसी तरीके के छोटे छोटे टिप और एंड ट्रिप के ज़रिए आप लोग अपने काम को आसान भी कर सकते हैं। और दोस्तों इनमें से कोई सा भी टिप अगर आप सभी को ज़रा से भी पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पे पहली बार हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। और इसी तरीके की मैं आप सभी के लिए यूजफुल वीडियो लेके आती रहती हूँ। तो चलिए मैंने ये नाम लिख लिया है बेकिंग सोडा एंड सेंधा नमक। तो इसको मैं लिखने के बाद अब देखिए टेप द्वारा मैं इसको चिपका लेती हूँ। और इस तरीके से चिपकाने में अब क्या है कि जब भी हम ज़रूरत पड़ेगा तो बहुत इजीली तरीके से हम इसको पढ़ने के बाद अब बहुत इजी तरीके से हम इसको ले सकते हैं और हम इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे कि हमारा इसमें किसमें सेंधा नमक है और किसमें बेकिंग सोडा है। तो है ना दोस्तों, बहुत ही कमाल का आइडिया है। इस तरीके से नाम देख के आप अपनी इजी तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि ये टिप छोटा सा है, पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। अगला है टिप दोस्तों, जब भी हम फ़ोन को इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा होगा कि जब भी हम किचन में इस तरीके से किसी चीज़ को ठीक लगा के रख देते हैं, सपोर्ट लगा के, तो ये बार बार ये हमारा फ़ोन फिसल जाता है। तो फ़ोन फिसल जाता है तो इसके लिए क्या करना है मुझे, तो देखिए मैं इस तरीके से एक स्टील का डिब्बा रखी हूँ। स्टील का डिब्बा भी खाली है, इसमें घी रखा है लेकिन घी इसमें है नहीं, इसमें ख़त्म हो चुका है। तो मुझे देखिए करना क्या है, इस तरीके से मैंने दो रबड़ ले लिया है और दोनों तरफ सपोर्ट लगा दिया है रबड़ का। और रबड़ का सपोर्ट लगाने के बाद अब देखिए अब इस तरीके से रखेंगे तो बिल्कुल भी ये फिसल के गिरने वाला नहीं है। अब आप इसको कोई भी जो भी चैनल देखना चाहे बहुत इजीली तरीके से आप देख सकते हैं, गाना सुनना चाहते हैं गाना भी, और जो भी आपको इसमें मनपसंद आप देख सकते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे ये मेरा मोबाइल नहीं खिसक रहा है, एक डिब्बा खिसक जा रहा है, ये खाली है इसलिए। तो इसी तरीके से मोबाइल जब भी आप इस्तेमाल करना चाहेंगे तो बहुत इजीली तरीके से इसका आनंद भी उठा सकते हैं। I hope दोस्तों कि छोटे छोटे ट्रिक आप सभी को ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों अगला हैक टिप भी देख लेते हैं। तो दोस्तों कुकर हम सभी के घर में इस्तेमाल होता है, लेकिन जब कुकर का रबड़ ख़राब हो जाता है तो हम क्या करते हैं, कुकर का कुकर का रबड़ हम फेंक देते हैं, कुकर का रबड़ हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से अपने काम को आसान बनाने के लिए कुकर के रबड़ को बिल्कुल भी नहीं फेंकिएगा। और ये जो कुकर का रबड़ है ना, आप इसमें क्लोथ पिन लगा के रख दीजिए। क्लोथ पिन लगा के रख देंगे ना तो आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। और ये जो क्लोथ पिन बार बार हमारा खो जाता है, ये खोने से बिल्कुल ही बिल्कुल ही बचा रहेगा और आपका ये खोएगा नहीं। तो दोस्तों अब ये मैंने लगा दिया है क्लोथ पिन। अब इसको आप कहीं भी हैंग कर दीजिए और देखने में भी अच्छा लगेगा और बिल्कुल भी इसमें से क्लोथ पिन जो भी है बिल्कुल भी खोने वाला नहीं है।
तो है ना दोस्तों, बहुत ही कमाल की ट्रिप है। तो इस ट्रिप को आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, पसंद आएगा आपको। तो दोस्तों क्या होता है कि एक कटोरी मैंने आटा ले लिया है। कोई अगर हाथ से आटा नहीं लगाना चाहता है उसके लिए है ये ट्रिप। तो देखिए एक कटोरी आटा लिया है और आधी कटोरी पानी लिया है। मेजरमेंट यही होना चाहिए कि एक कटोरी आटे में आधी कटोरी पानी। अब मैंने ले लिया है मैसर। अब मैसर के हेल्प से मुझे इस तरीके से मिक्स कर लेना है। तो इस तरीके से मिक्स करने के बाद अब आटा आप देखेंगे ना, एक कटोरी आटे में और आधी कटोरी पानी, बिल्कुल मेजरमेंट बराबर है। तो अब मैं इसी तरीके से इसको अच्छी तरीके से लगा लेती हूँ आटे को। तो आप देख पा रहे हैं कि जो मैसर है, मैसर के अंदर ये थोड़ा आटा चला गया है, लेकिन ये है ना कि मैसर के हिसाब से बहुत इजीली तरीके से ये जो आटा है ना ये लग जाता है। तो दोस्तों ये छोटा सा ट्रिक है पर ये बहुत ही काम का है। इसी तरीके से उसको ठोकते हुए झाड़ते हुए अब इस तरीके से अब देखिए आप देख पा रहे होंगे मैंने वीडियो को स्किप नहीं किया हुआ है। तो इस तरीके से अब देखिए ये मेरा बिल्कुल परफेक्ट है, ये मेरा बिल्कुल परफेक्ट है। थोड़ा पानी कम लग रहा था तो दो चम्मच मैंने पानी और डाल दिया है। ये पानी का मेजरमेंट आटा में बिल्कुल परफेक्ट है। तो इसी तरीके से अब मैं क्या करनी हूँ कि देखिए अब मैं आटे को मैसर को निकाल देती हूँ और आटे को लगा लेती हूँ। और साथ ही साथ मेरा दोनों काम होने वाला। आप सोचेंगे कि मैसर में इतना आटा लग गया, मैं छुड़ाऊँ कैसे? बिल्कुल ईजी है। आप आटे को हाथ से मसल लीजिए। अभी आटा हमारा बिल्कुल परफेक्ट लग चुका है और मैसर को आप गिलास में डाल दीजिए। गिलास में किसी चीज़ में पानी लेके डाल दीजिए कि ये जो मैसर है बिल्कुल अच्छी तरीके से इसमें डूब जाए। तो दोस्तों एक साथ दो दो काम होने वाला है कि मैसर आपका धोने का झंझट नहीं रहेगा और ये आटा हमारा बिल्कुल लग के रेडी हो चुका है। तो दोस्तों ये दो से तीन आदमी का आटा मैसर से बहुत इजीली तरीके से आप लगा सकते हैं। कोई हाथ से आटा नहीं लगाना चाहता है तो उनके लिए बहुत परफेक्ट है। और जो हाउस वाइफ बिगिनर हैं, कभी कभी ऐसा होता है कि आटा लगाने का आइडिया नहीं पता होता है, तो दोस्तों आप मेजरमेंट इसी तरीके से करके आटे को लगा सकते हैं। एक कटोरी आटा है तो आधा कटोरी पानी, ये मेजरमेंट बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस ट्रिक को आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगला है टिप दोस्तों, मैंने एक कटोरी में नमक ले लिया, एक चम्मच नमक ले लिया है और नमक के साथ मैं ले ली हूँ इसमें एक चम्मच हल्दी। जी हाँ दोस्तों, नमक के साथ मैंने एक चम्मच हल्दी ले ली हूँ। अब इसका आप ट्राई किस तरीके से करना है हमें, तो देखिए नमक और हल्दी का एक हल्दी जो है एक एंटीबायोटिक, इसमें एक गुण होता है और नमक होता है कि जो बैक्टीरिया कीटाणु वगैरह को बिल्कुल इससे दूर रखता है। तो देखिए बहुत ही कमाल की ट्रिप है। इस तरीके से जब हम मिक्स करके अपने किचन सिंक में जब भी हम सोने जाते हैं तो आपने देखा होगा कि इसमें बैक्टीरिया कीटाणु वगैरह मंडराते रहते हैं, घूमते रहते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपने काम को आसान कर सकते हैं। सिंक में नमक और हल्दी डालें, ये जो बैक्टीरिया वगैरह रात में हमारी किचन में आती हैं, सिंक में आती हैं, बिल्कुल इससे दूर रहेंगे। और दोस्तों इसी तरीके से आप अपने किचन में ज़रूर ट्राई करें नमक और हल्दी। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आज के छोटे छोटे टिप आप सभी को ज़रा से भी पसंद आए होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पहली बार सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।